Good morning students. Uh, my name is Mahesh Singh Shekhawat. I have an experience of nine years in defense. देखिए, भारतीय सेना के विभिन्न विभिन्न पदों के लिए लगभग मैं नौ साल से पढ़ा रहा हूँ और लगभग ये मान लीजिए आप एक हज़ार से ज़्यादा ऐसे बच्चों को मैंने पढ़ा है जो भी भारतीय सेना ज्वाइन कर चुके हैं। NDA, navy, air force, army के विभिन्न विभिन्न पद, बीएसएफ बीएसएफ में रेडियो ऑपरेटर, रेडियो मैकेनिक, इस तरह की बहुत सारी पोस्ट पदों पर कार्य कार्य कर रहे हैं। मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा और आज आपको एनडीए के बारे में एक एक चीज़ भी बताऊंगा, ठीक है। देखिए, सबसे पहले होता है कि हमें तैयारी एनडीए की करनी है, ठीक है। हमने डिसाइड कर लिया एनडीए करनी है, नेवी, एयरफोर्स, आर्मी। तो सबसे पहली जो की होती है वो ये होती है कि हमें पता हो कि एनडीए होता क्या है, इसका पूरा प्रोसेस क्या है। सबसे बड़ी यदि सबसे बड़ी समस्या जो है किसी भी काम को करने से पहले यदि उसके बारे में पूरा नहीं पता है तो ये मान लीजिए कि आप पूरे तरीके से प्लानिंग भी नहीं कर सकते, और जब पूरी तरीके से प्लानिंग नहीं करते कर सकते हैं तो आपके एग्जीक्यूशन में प्रॉब्लम जब आएगी तो ये ये भी मान लीजिए कि आप कहीं ना कहीं रिजल्ट में दिक्कत आएगी। ओके, मैं आपको एनडीए के बारे में पूरा बताऊंगा, आपको नेवी के बारे में इसके बाद बताऊंगा पूरा, फिर आपको एयरफोर्स के बारे में बताऊंगा। आप सारे वीडियोज़ देखें, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग एनडीए की बात करते हैं। देखिए, सबसे पहला पॉइंट यदि हम लेते हैं एनडीए एनडीए एक बारहवीं पास बच्चे, जितने भी बारहवीं पास स्टूडेंट्स होते हैं वो एनडीए का एग्ज़ाम देते हैं। अच्छा, एनडीए का एग्ज़ाम देते हैं और उनके पास आ, कोई भी स्ट्रीम हो सकती है, वो mathematics से हों, बायोलॉजी से हों, एग्रीकल्चर से हों, जिससे भी हों, वो एग्ज़ाम दे सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि ये एक ऐसा पद है जो आप ये मान लीजिए कि आप यदि आप मैं आपसे बात करूं कि सिविल डिपार्ट सिविल में, जैसे सिविल में एक आईएएस जो बनते हैं, ठीक है, एक आईएएस के रैंक का अधिकारी बनता है भारतीय सेना में, और उतनी इज्जत और शोहरत होती है जितनी एक आईएएस अधिकारी की सिविल में होती है, ठीक है। सिविल में तो भले ही कोई ये मान लीजिए कि ऑफिसर के अकॉर्डिंग चले ना चले, लेकिन सेना में एक एनडीए ऑफिसर के अंडर में ये मान लीजिए कि वो फॉलो भी करते हैं और वो फॉलो करवाते भी हैं सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि बारहवीं के बाद में एनडीए में किस किस प्रोसेस से गुजरना होता है, क्या क्या होता है, परसेंटेज क्या। देखिए, परसेंटेज का कोई कोई इश्यू नहीं है एनडीए में। एनडीए का सबसे पहली रिक्वायरमेंट एनडीए की ये है कि आप फिजिकली और मेंटली फिट हो। देखिए, सबसे बड़ी जो समस्या है आज, या फिर आप मान लीजिए इन दिनों, या फिर मान लीजिए कि आ, किसी भी पर्सन की सबसे बड़ी समस्या होती है मेंटली एंड फिजिकली फिट होना, ठीक है। तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट है कि फिजिकली और मेंटली फिट कैंडिडेट जो बारहवीं पास कर चुके हैं कर चुके हैं, जिनकी यदि mathematics बहुत अच्छी है तो बहुत अच्छी बात है, जिसकी मैथ्स और इंग्लिश बहुत अच्छी है वो तो उनके लिए तो बहुत सुनहरा अवसर है। बाकी लोग भी अपनी इंप्रूवमेंट के माध्यम से ये तैयारी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं कि NDA conducted by UPSC, conducted twice a year, NDA first, NDA two.
देखिए, Union Public Service Commission UPSC द्वारा ये एग्जाम कंडक्ट होता है और ये साल में दो बार कंडक्ट होता है। ठीक है, साल में दो बार कंडक्ट होता है। एनडीए वन और एनडीए टू के नाम से इसके फॉर्म निकलते हैं और जब आप फॉर्म भर देते हैं तो उसके बाद देखिए ये कह रहा है कि it's a two step process. Step इसमें दो स्टेप होती हैं, एक रिटर्न एग्जाम होता है और एक एसएसबी इंटरव्यू होता है। यानी आपको सबसे पहले रिटर्न एग्जाम देना होगा और एग्जाम का जो मोड होता है वो ऑफलाइन होता है और उसके बाद में आपको क्या करना है, एक एसएसबी इंटरव्यू देना है। ठीक है, तो देखिए तीन साल का यदि आप सिलेक्शन सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप एनडीए खड़गवासला पुणे में आपकी तीन साल की ट्रेनिंग होती है। उसी दौरान आपको क्या कराते हैं, ग्रेजुएशन प्रोसेस आपका चलता है, थ्री ईयर डिग्री प्रोग्राम चलता है जिसमें बीए, बीएससी, बीएससी कंप्यूटर विभिन्न विभिन्न कैटेगरीज में आपको ग्रेजुएशन कराई जाती है। फिर देखिए उसके बाद में खड़गवासला पुणे से जैसे ही आप अपने तीन साल की ग्रेजुएशन की और आपकी ट्रेनिंग साथ साथ ट्रेनिंग भी चलती रहती है, उस ट्रेनिंग प्रोसेस को जब पूरा कर लेते हैं सक्सेसफुली, उसके बाद में एक साल के लिए आपको जो आर्मी के कैडेट्स होते हैं उनको आईएमए देहरादून भेज दिया जाता है फॉर आर्मी कैडेट्स। देखिए थर्ड है कि one year at IMA for any for army cadets, one year एक साल आर्मी के कैडेट्स को आईएमए देहरादून भेज दिया जाता है ट्रेनिंग के लिए। और naval academy for naval cadets one year की ट्रेनिंग होती है। और training for one and half year at AF Hyderabad, air force के जो कैडेट्स होते हैं उनकी हैदराबाद में ट्रेनिंग होती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि एनडीए में एलिजिबिलिटी क्या है। सबसे पहली एलिजिबिलिटी है कि ये सिर्फ और सिर्फ अनमैरिड मेल कैडेट्स के लिए है। ठीक है, आपकी शादी नहीं होनी चाहिए उस दौरान, जब तक आप ट्रेनिंग अपनी कंप्लीट नहीं कर लेते हैं आप शादी नहीं कर सकते हैं। यानी ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए फॉर्म एप्लीकेबल है जो अनमैरिड मेल मेल कैडेट्स हैं। ओके, क्वालिफिकेशन में मैं आपको बताता हूँ, यदि आप इंडियन आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं एक अधिकारी के पद पर, तो आपके क्लास ट्वेल्थ में आप कोई भी सब्जेक्ट हो, आपको स्ट्रीम की ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, आप किसी भी सब्जेक्ट से हो। लेकिन इंडियन एयरफोर्स यदि आपको ज्वाइन करना है तो क्लास ट्वेल्थ में आप फिजिक्स और mathematics कंपलसरी सब्जेक्ट आपके पास होने चाहिए। इंडियन नेवी की बात करें तो क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स और मैथ्स आपके पास होनी चाहिए। तो आप इससे क्या समझे, इससे मेन बात यह है कि यदि आपको आर्मी में ऑफिसर बनना है तो आपके पास आ, सब्जेक्ट कोई इश्यू नहीं क्रिएट करती है, लेकिन आपको एयरफोर्स और नेवी में ऑफिसर बनना है तो आपके पास ट्वेल्थ में फिजिक्स और mathematics होना कंपलसरी है। ओके, अब बात करते हैं मोड ऑफ एग्जाम की। मोड ऑफ एग्जाम ऑफलाइन होता है। देखिए मोड ऑफ एग्जाम ऑफलाइन होता है, ढाई ढाई घंटे के दो पेपर होते हैं। और सबसे पहले यदि आप यहाँ से देखेंगे सब्जेक्ट पेपर फर्स्ट जो होता है 120 क्वेश्चन का होता है, 300 मार्क्स 300 मार्क्स का होता है और ढाई घंटे का ये पेपर होता है। mathematics का पहला पेपर होता है। देखिए mathematics आप करीब करीब मान लीजिए कि आपके ग्यारहवीं और बारहवीं का पूरा सिलेबस आता है एनडीए में। लेकिन इसमें सबसे बड़ी समस्या क्या आती है, देखिए सबसे बड़ी समस्या जो आती है वो ये आती है कि 60 परसेंट जो सिलेबस आता है वो ग्यारहवीं का आता है, ठीक है, और 40 परसेंट के आसपास आता है बारहवीं का। अब इसमें दिक्कत क्या आती है, आप देखेंगे कि ज़्यादातर स्कूल्स में, ठीक है, या कहीं भी आप चले जाइए, पेरेंट्स को ले लीजिए, साइकोलॉजी होती है कि भाई उनकी परसेंटेज बहुत अच्छी होनी चाहिए ट्वेल्थ में। मैं भी मानता हूँ कि परसेंटेज अच्छी होनी चाहिए, इससे आ, आ, बच्चे की एकाग्रता का पता लगता है कि कितने टाइम सिटिंग पावर है इसकी, लेकिन ये बिल्कुल उतना सही नहीं है जितना लोग समझते हैं। तो परसेंटेज कोई भी कोई इश्यू नहीं है, किसी की परसेंटेज बहुत कम है या किसी की परसेंटेज 90 अबव है और किसी की सेवेंटी है, तो इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि एनडीए में सेवेंटी वाला सेलेक्ट होगा या फिर नाइन्टी सिक्स वाले को बहुत ज़्यादा मदद मिल जाएगी। नहीं, सेवेंटी वाला भी हो सकता है, नाइन्टी वाला भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि वो सारे क्राइटेरिया फुलफिल करता है या नहीं। तो सबसे बड़ी जो समस्या आएगी वो आएगी कि आपने इलेवंथ कैसे पढ़ी है। जिस बच्चे ने इलेवंथ सही नहीं पढ़ी है, ये मान लीजिए कि उसके लिए बहुत बड़ा स्ट्रगल है, उस चैलेंज है। सबसे पहले उसको ग्यारहवीं का सिलेबस बहुत अच्छे से करना पड़ेगा, उसके बाद में बारहवीं का सिलेबस। बारहवीं का सिलेबस वैसे भी बहुत इतना ज़्यादा टिपिकल नहीं है। यदि हम ग्यारहवीं के कुछ टॉपिक्स को लेते हैं, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि ग्यारहवीं क्लास का एक टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री लगभग पचपन नंबर का टॉपिक आता है। फिर आप ले लीजिए स्टैटिक्स, स्टैटिक्स लगभग ये मान लीजिए आप लगभग पच्चीस नंबर का टॉपिक आता है। फिर आप ले लीजिए प्रोबेबिलिटी, ये भी 25 नंबर के आसपास 22 से 25 नंबर का क्वेश्चन पेपर आता है इसमें। तो आप ये मान लीजिए कि ग्यारहवीं के टॉपिक इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सबसे बड़ी समस्या है कि हमने फोकस बारहवीं, ग्यारहवीं में भी बारहवीं पढ़ते हैं। तो इसलिए आप ध्यान रहे कि आप जब आप एनडीए की तैयारी करें तो सबसे पहले आप बहुत बेहतरीन तरीके से आप ग्यारहवीं का सिलेबस क्लियर करें, उसके बाद बारहवीं पे आएँ, ठीक है। और ग्यारहवीं और बारहवीं का कंबाइंड सिलेबस जब आप तैयार कर लेंगे तो फिर आपका ये mathematics का 300 नंबर का पेपर तैयार हो जाएगा। पेपर पहला mathematics का हो गया, ठीक है। हर क्वेश्चन ढाई नंबर का होता है, ठीक है। 120 क्वेश्चन आते हैं और आपको ढाई घंटे मिलते हैं। और उसमें दूसरा जो पेपर होता है उसमें देखिए जनरल एबिलिटी के नाम से पेपर होता है और उसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, मैक्सिमम मार्क्स 600 हैं और ये भी ढाई घंटे का एग्जाम होता है, ठीक है। इसमें सेकंड जो पेपर होता है इसमें एक्चुअली होता क्या है कि जिस बच्चे की mathematics थोड़ी वीक होती है उसके लिए एनडीए में जाना थोड़ा डिफिकल्ट है। के कारण क्या है, क्योंकि पहला पेपर 300 मार्क्स का है और आपके अलग अलग कट ऑफ मार्क्स निकलते हैं दोनों के पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के, वो तो आपको मिनिमम कट ऑफ पार करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, हर क्वेश्चन चार नंबर का होता है और 600 मार्क्स का पेपर होता है, ये भी ढाई घंटे का होता है, यानी टोटल 270 क्वेश्चन होते हैं और 900 मार्क्स का पेपर हो गया और ये टोटल आपको पाँच घंटे मिलते हैं इसमें।
एनडीए में सबसे पहली जो इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स कह देते हैं, जिसमें एक हिंदी मीडियम के बच्चे में थोड़ी सी एक भावना होती है कि यार इंग्लिश मीडियम के बच्चे इंग्लिश बोलते हैं और एनडीए में तो इंग्लिश चाहिए होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक जेन्युइन जेंटलमैन कैडेट यदि कोई भी है, हिंदी मीडियम का भी हो सकता है, इंग्लिश मीडियम का भी हो सकता है, कहीं कोई समस्या नहीं आती इंग्लिश और हिंदी मीडियम में। लेकिन ये ज़रूर है कि आपकी normal communication, just you have to speak normal communication and normal skills तो आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। आप इंट्रोडक्शन बहुत अच्छा दे देते हैं, आप यदि आपको कोई टॉपिक दिया जाता है उस पर आप इंग्लिश में थोड़ा डिस्क्राइब कर सकते हैं, बहुत अच्छा बोल सकते हैं, ठीक है। और ये बहुत ये से नहीं है कि आप अंग्रेज़ की तरह इंग्लिश बोलें, आपकी इंग्लिश, क्योंकि हम नॉर्थ इंडियन है, वैसे भी है नॉर्थ इंडियन की इंग्लिश बहुत ज़्यादा वैसी टंग नहीं हो सकती जैसी आप लोग, जैसी हम लोग एक टीवी चैनल्स पे या इस तरह से देखते हैं। क्यों? क्योंकि और हमें चाहिए भी नहीं ऐसी, ठीक है। हमें एनडीए में जाना है तो हमें बहुत इंग्लिश में बेसिक नॉलेज और बेसिक कम्युनिकेशन चाहिए। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट यदि बात करें मार्किंग स्कीम, देखिए आपको एक एक पॉइंट एनडीए के बारे में क्लियर होना चाहिए और क्लियर होने के बाद आप उस एग्जाम के बारे में सोचें, और यदि आपको लगता है कि आपको तैयारी करनी चाहिए तो करें, या फिर आप कुछ और सोचें। मार्किंग स्कीम क्या रहेगी, देखिए पेपर पहले फर्स्ट पेपर में ढाई मार्क्स ढाई मार्क्स एक क्वेश्चन को दिए जाते हैं। टोटल मैंने आपको बताया 120 क्वेश्चन होते हैं, 300 मार्क्स का मैथ का पेपर होता है और negative marking minus zero point eight three marks होती है। ओके, पेपर सेकंड में आपको चार मार्क्स मिलते हैं एक क्वेश्चन के लिए और माइनस नेगेटिव में minus one point three three marks की नेगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है। पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, अब पेपर फर्स्ट तो सिर्फ मैथ का ही है, पेपर सेकंड में आपके पास बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं। देखिए सिलेबस की यदि बात करें एनडीए के, तो सिलेबस पेपर फर्स्ट में देखिए mathematics के लगभग सारे टॉपिक्स आ जाते हैं, जैसे अलजेब्रा ले लीजिए आप, मैट्राइसेज एंड डिटर्मिनेंट ले लीजिए जिसको आप मैट्रिक्स और सारणिक और आव्यूह बोलते हैं हिंदी मीडियम में, ट्रिग्नोमेट्री ले लीजिए, त्रिकोणमिति ले लीजिए। आपके पास जो ट्वेल्थ में कैलकुलस आप पढ़ते हैं जिसमें इंटीग्रल कैलकुलस, डिफरेंशियल कैलकुलस, इसमें लगभग नौ टॉपिक है, ये साठ से बासठ नंबर का टॉपिक आता है। उसके बाद में आप ले लीजिए स्टैटिक्स ले लीजिए, सांख्यिकी, प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता, ये सारे टॉपिक्स mathematics के होते हैं। लगभग लगभग इलेवंथ और ट्वेल्थ का सारा पोर्शन होता है। अब बात करते हैं, मान लीजिए आपने सारा प्रोसेस फॉलो किया और आपका सिलेक्शन हो गया, यानी रिटन एग्जाम क्लियर हो गया, उसके बाद क्या होता है? उसके बाद देखिए short listed candidates of NDA first और NDA two are called for SSB interview. उसके बाद एसएसबी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है और एसएसबी इंटरव्यू में क्या होता है कि सेकंड राउंड में ड्यूरेशन होता है फोर टू फाइव डेज का और नाइन हंड्रेड मार्क्स का ये होता है, ठीक है। नौ सौ नंबर का आपका पेपर हो गया, नौ सौ नंबर की एसएसबी हो गई और इस एसएसबी में आपको जब आप इसमें एसएसबी में जब आप बैठते हैं तो सबसे इसमें भी दो स्टेज होती है और दो स्टेज में क्या क्या होता है, इंटेलिजेंस एंड पर्सनैलिटी टेस्ट होता है। इसमें क्या होता है देखिए, स्टेज फर्स्ट में इस कंप्राइजेज ऑफिसर इंटेलिजेंस रेटिंग, एक ओआईआर होता है और एक पीपीडीटी होता है, ठीक है। एक ऑफिसर इंटेलिजेंस टेस्ट होता है और एक होता है PPDT, picture perception and descriptive test, PPDT हो गया और एक ओआईआर टेस्ट हो गया। इसके बाद में जब आप इसे क्लियर करते हैं तो it it consist of interview, फिर उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है, फिर उसके बाद आप ग्रुप डिस्कशन होता है, फिर उसके बाद में <clears throat> साइकोलॉजी टेस्ट होता है, ठीक है। ये लगभग लगभग फिर ग्रुप टास्क हो गया। इस तरीके से ये चार दिन चलता है और जब आप पूरे प्रोसेस को फॉलो कर लेते हैं और फिर फाइनली आपकी मेरिट लिस्ट आती है, ठीक है। फिर आपकी फाइनली मेरिट लिस्ट आती है और मेरिट लिस्ट आने के बाद यदि जो जो कैडेट सेलेक्ट हो जाते हैं, जो कैडेट सेलेक्ट, देखिए बार बार मैं कैडेट्स बोल रहा हूँ, सेना में, भारतीय सेना में कैंडिडेट एक नॉर्मल वर्ड्स होता है, यहाँ पे एक टेक्निकल वर्ड है जो एक ऑफिसर के लिए यूज़ किया जाता है, उसको कैडेट्स ही बोला जाता है, ठीक है। जैसे आप एनडीए ज्वाइन करेंगे और आप खड़गवासला पुणे ट्रेनिंग में जाएंगे तो आपके हर जगह कैडेट्स ही लिखा जाएगा, ठीक है। वैसे तो कैडेट्स, आप कैंडिडेट्स को भी आप शॉर्ट में कैडेट्स कहते हैं। तो आप देखिए इतने सारे प्रोसेस जो मैंने बताए हैं एनडीए के, ये जब सारे प्रोसेस आप फॉलो कर लेते हैं और सारे प्रोसेस फॉलो करने के बाद एक आप एक लेफ्टिनेंट की पोस्ट पे जाते हैं यदि आप इंडियन आर्मी ज्वाइन करते हैं, फिर इंडियन नेवी में उसके अकॉर्डिंग पोस्ट हो, फिर एयरफोर्स में, ये सारी सारी चीज़ें, यानी एक मान लीजिए कि आप एक ऑफिसर पोस्ट के लिए ज्वाइन करते हैं एनडीए में, तो एनडीए का जो प्रोसेस होता है मैं आपको बताऊँ। देखिए बारहवीं के बाद पेरेंट्स के माइंड में एक बहुत एक कन्फ्यूजन सा क्रिएट रहता है कि यार मैं अपने बच्चे को कराऊँ क्या, मैं अपने बच्चे को आईआईटी की तैयारी कराऊँ, मैं नीट की तैयारी कराऊँ या फिर एनडीए की तैयारी कराऊँ। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि क्या फ़र्क होता है आप यदि आईआईटी की तैयारी कराएंगे, क्या फ़र्क होता है यदि आप नीट के लिए बच्चे को भेजेंगे, और क्या इसमें क्या फ़ायदा होगा यदि आप एनडीए, नेवी, एयरफोर्स और आर्मी के विभिन्न विभिन्न ट्रेड्स के लिए यदि तैयारी कराते हैं। तो एनडीए का मैंने आपको सारा बताया इस, ठीक है। आप इसे समझें, आप अपने आप को चेक करें और उसके बाद में आप डिसीजन लें। Rci Defence Academy आप ज्वाइन करें, इसमें एनडीए, नेवी, एयरफोर्स के बैचेज एक तारीख से शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और हमारी ऑफलाइन क्लासेज आप ज्वाइन करें। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.